अजमेर के आदर्शनगर थाना शेत्र इस्थित परबदपुरा इंडर्स्टेल एरिया में इस्थित सुरक्षा फ्लैक्सो प्लास्टिक फैक्ट्री में आग लगने से हड़कप मच गया आग की सूषना पर आदर्जन से अधिक दमकल मौके पर पहुंची लेकिन अब तक आग पर काबू नहीं पाया गया है जानकारी मिलते ही आदर्शनगर थाना पुलिस भी मौके पर पहुंची और हाला तो का जायजा लेते हुए अगनी शमन विभाग वे अन्यमाध्यम से आग बुजाने का प्रयास किया जा रहा है थाना प्रभारी हेमराज मुंड ने बताया कि रविवार होने के चलते फैक्टरी में कोई काम तो नहीं चल रहा था लेकिन अध्यातकार्णों के चलते आग लग गई इस दोरान किसी जन्हानी की सूचना नहीं है लेकिन आग प्लास्टिक होने के चलते विक्राल रूप ले रही है जिसे अगनी शमन के विप्ति कर्मचारी बुजाने का प्रयास कर रहे है अगनी शमन अधिकारी गौरवकुमार ने बताया कि आग दूसरी मंजिल पर लगी ह इसमें शुरक्षा फ्लेक्सो नाव से प्लास्टिंग प्लास्टिंग मेटरी ठेकती है इसके फ्लोर ते जो इंसेट का बनावास में अज संडे के काम तो बनता पारन का भी पता नहीं लेकिन आग लगी कि इन चार फायर बीजिट गाड़ी आग रहे है आग जाने प्रयास है और हमें शुचना मिली थी तो हमने गाड़े रवाना करी करीबिन वाताट गाड़े आमारी आज चुकी है और आग बुझाने का काम चलुए नहीं अभी कर रहे है अभी ज्यादा है तो इसको कंट्रोल कर रहे हैं यहां पर प्रकेजिंग बनाते हैं और उसके अंदर वह केज जी गुपता है अंदिल जी गुपता संदीब की गुपता और दावशी जी गुपता की बैक्ती है सुरक्षा फ्लक्षो के नाम से है आपका नाम निया नाम सुरेंद्र है खबर की हो सत्यता हो या खबर की अन कहीं दासता है होगी सच्चाई की बापसी SKV News सच्चाई की बापसी